Hello student, welcome to tashuacademy। आज के इस वीडियो लेक्चर में शुरू करते हैं फाइनेंशियल अवेयरनेस, जिसका पार्ट फाइव है। ऑलरेडी फोर पार्ट अपलोड किया चुके हैं, वो वीडियो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। वो वीडियो आप रिवीजन के तौर पर कई बार देखिएगा, उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रहा हूँ, या आप फाइनेंशियल अवेयरनेस के प्लेलिस्ट में भी जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं। जो स्टूडेंट आज चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही लगा बेल आइकन प्रेस कर दें, जिसे उन्हें लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले। और वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का Financial Awareness Part 5। स्टूडेंट, सबसे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है, लाइक कर दीजिए। और जो भी आपके फ्रेंड हों जो Law officer की प्रिपरेशन कर रहे हों, या General Banking officer का प्रिपरेशन कर रहे हों, या ऑफिसर स्केल वन का प्रिपरेशन कर रहे हों, या ऑफिस असिस्टेंट, असिस्टेंट का प्रिपरेशन कर रहे हों, तो इन सब चीज़ों के जितने लोग आपके दोस्त हैं या जो आपके फ्रेंड हैं प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनको ये वीडियो शेयर कर दीजिए, क्योंकि उनके भी एग्ज़ाम में ये फाइनेंशियल अवेयरनेस या बैंकिंग अवेयरनेस काफ़ी रोल प्ले करता है, ठीक है। तो ये वीडियो उनके लिए भी काफ़ी ज़रूरी है। तो जो भी आपके स्टूडेंट हैं या जो भी आपके फ्रेंड हैं, सबको वीडियो ये शेयर कर दीजिए। दूसरी बात ये है स्टूडेंट कि आप लोग कहते हैं कि आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन नहीं मिलता है वीडियो का, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो आप वहाँ से ज्वाइन कर लें, क्योंकि जो भी, अ, नोटिस होती है, जो भी नोटिफिकेशन होता है, वो टेलीग्राम में अपलोड कर दिया जाता है। वहीं से आपको एक नोटिस मिल जाती है कि वीडियो कब, अ, लाइव होगा या ऑनलाइन कब अपलोड किया जा रहा है। तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम से मिल जाएंगी। दूसरी चीज़, अगर आप सोशल मीडिया से जुड़ना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में tashu academy का फेसबुक पेज दिया गया है, ठीक है, वो आप ज्वाइन कर लें और आप वहाँ पे मुझसे सोशल मीडिया में जुड़ सकते हैं। तो इतना काम तो हर स्टूडेंट को कर लेना चाहिए, क्योंकि जब वो टेलीग्राम से जुड़ जाएगा तो उसे एक प्रॉपर नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और वो बिल्कुल प्रॉपर इस वीडियो को फॉलो कर पाएगा, क्योंकि सारे वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और काफ़ी अच्छे से बनाए जाते हैं। आपके जितने भी परीक्षा में जिस तरह के क्वेश्चन आते हैं उन्हीं को ध्यान में रखते हुए सारे वीडियो प्रिपेयर किए जाते हैं, ठीक है। तो उसके लिए आप बिल्कुल चिंता ना करें। तो ये सारे काम आप सबसे पहले कर लें, ठीक है। चलिए अब शुरू करते हैं वीडियो। क्वेश्चन है आपके एफ ए टी एफ के बारे में, ठीक है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी बार न्यूज़ में भी रहा है ये। तो चलिए देखते हैं, how many members are there currently in the Financial Action Task Force, ठीक है, काफ़ी बार न्यूज़ में रहा है। Actually Financial Action Task Force करता क्या है, सबसे पहले ये चीज़ जान लीजिए। तो जो भी देश की मनी लॉन्ड्रिंग होती है, ठीक है, जो पैसे के थ्रू जितना भी हवाला होता है, यानी ब्लैक से वाइट मनी जो की जाती है, उन सब की निगरानी रखता है एफ ए टी एफ, ठीक है, एफ ए टी एफ उसकी निगरानी करता है। और अगर उसे लगता है कि कोई देश इन सब चीज़ों में शामिल है या इस तरह का कोई काम जैसे फंडिंग कर रहा हो किसको, टेररिज्म को फंडिंग कर रहा हो या किसी ऐसे संगठन को फंडिंग कर रहा हो जो आ, मतलब बैन हो संगठन, जो अच्छे संगठन नहीं, जो काम नहीं करते हैं, ठीक है। तो उन सब तरह का अगर कोई काम कंट्री करती है, कोई देश करती है, तो उन पे क्या करती है, ये बैन लगा देती है, बैन कर देती है उस कंट्री को। और उस कंट्री को जितने भी मतलब फाइनेंशियल सपोर्ट मिलते हैं वो अब मिलने बंद हो जाते हैं। जैसे आईएमएफ देता है ना, इंटरनेशनल इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड, किसी किसी कंट्री को पैसा देता है, वर्ल्ड बैंक पैसा देता है, तो ये सब पैसा देना बंद कर देते हैं, ठीक है। अभी आगे और भी क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किए गए हैं, तो आपको वहाँ पे भी काफ़ी चीज़ें जानने को मिलेगी। तो बस यहाँ इतना समझें कि एफ क्या करता है कि जो भी फंडिंग है, ठीक है, एक मतलब अगर आप गलत तरीके से किसी को फंडिंग कर रहे हैं तो उन कंट्री पे ये बैन लगाने का काम करती है। तो इतना बस जान लीजिए। तो क्वेश्चन यहाँ पूछ रहा कि कितने मेंबर अभी करंटली एफ में हैं, तो आपका आंसर होगा थर्टी नाइन मेंबर इस समय करंटली जो है आपके एफ में हैं, थर्टी नाइन मेंबर। स्टूडेंट ये सेकंड क्वेश्चन है एफ से, ठीक है, एफ से। बट वहाँ पे मैंने पूछा था आपसे कितने हैं, टोटल थर्टी नाइन मेंबर हैं, तो बस आप ये सर्च करके बताएं जो थर्टी नाइन नंबर का मेंबर है वो कौन सा देश है, ठीक है, विच कंट्री है थर्टी नाइन नंबर पे। और एक बात अभी जान लें कि जो जी सेवन था ना हमारा, उसके द्वारा ये एफ ए टी एफ शुरू किया गया था, फिर बाद में इसमें रसिया ऐड हुआ था तो जी एट हो गया था, ठीक है, बाद में फिर रसिया यहाँ से निकल गया तो जी सेवन हो गया था। तो इनके द्वारा ये चीज़ें शुरू की गई थी, बट आज प्रॉपर थर्टी नाइन कंट्री हैं और थर्टी नाइन कंट्री में थर्टी नाइन नंबर पे कौन से देश है ये आप सर्च करके कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। यहाँ पे हम लोग देखते हैं एफ ए टी एफ के बारे में ही, which two country have been included in the black list by the financial action task force. ये यूनिट नहीं टास्क फोर्स होगा। कहने का मतलब दो देशों को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया है एफ ए टी एफ के द्वारा, ठीक है, वित्तीय कार्रवाई इकाई बल यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के द्वारा दो देशों को ब्लैक लिस्ट में अभी तक डाला गया है। जितनी पूरी कंट्री हमारी वर्ल्ड के, उनमें से सिर्फ दो कंट्री ऐसी हैं जिनको ब्लैक लिस्ट किया गया है एफ ए टी एफ के द्वारा, ठीक है, क्योंकि एफ ए टी एफ का मानना है कि ये दो कंट्री ऐसी हैं जो टेरर को फंडिंग करती हैं या ऐसे किसी ऑर्गेनाइजेशन को फंडिंग करती हैं या कुछ उनके यहाँ जो जो भी मतलब पैसा वगैरह है, ठीक है, वो सब गलत तरीके से उसका इस्तेमाल होता है, तो उसलिए इसको ब्लैक लिस्ट में डाल दिया गया है। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा वन एंड थर्ड, ठीक है। नॉर्थ कोरिया और ईरान ये दो ऐसी कंट्री हैं जिनको एफ ए टी एफ के द्वारा ब्लैक लिस्ट कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, चाहे वो आई एम एफ हो या वर्ल्ड बैंक हो, ठीक है, या ए डी बी हो, किसी के द्वारा यहाँ पे इनको फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं किया जाएगा। और बिना फाइनेंशियल सपोर्ट के यहाँ पे जितनी भी मतलब इकोनॉमी है वो काफ़ी बुरी हो जाएगी, ठीक है, काफ़ी देश का डेवलपमेंट रुक जाएगा, काफ़ी चीज़ें हो जाएंगी। यहाँ पे हमेशा आपको एक चीज़ देखने को मिलता होगा कि पाकिस्तान चूँकि इंडिया का नियरेस्ट कंट्री है, नेबरिंग कंट्री है, ठीक है, तो यहाँ पे भी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाल रखा है, ठीक है, ग्रे लिस्ट में डाल रखा है और अभी भी ग्रे लिस्ट से निकाला नहीं गया है, जिससे अभी देखिए कि आईएमएफ ने, वर्ल्ड बैंक ने काफ़ी फंडिंग अपनी रोक दी है, जो भी पैसा सपोर्ट में देते थे सब कुछ एकदम स्टॉप कर दिया है। वर्ल्ड बैंक ने भी, आईएमएफ ने भी, एडी एडीबी ने, ठीक है, सभी ने इस पर जो इनको सपोर्ट दिया जाता था सब पर स्टॉप कर दिया है। क्यों? क्योंकि एफएटीएफ के द्वारा ये ग्रे लिस्ट में है और अभी रिसेंटली पाकिस्तान ने भी इस चीज़ों को रोकने के लिए, ग्रे लिस्ट से बाहर निकलने के लिए काफ़ी कदम उठाए हैं, काफ़ी स्टेप्स लिए हैं कि जो भी उनके यहाँ टेररिस्ट टेररिस्ट हैं उनके नाम उन्होंने अनाउंस किए हैं और उन पे बैन लगाने शुरू किए हैं। तो ऐसा काम पाकिस्तान ने करना शुरू किया है, तो शायद अगर ये चीज़ें वो करने में बिल्कुल अगर सही होते हैं तो एफएटीएफ के द्वारा इनको ग्रे लिस्ट से बाहर किया जा सकता है। फिर इनके यहाँ जो भी मतलब फंडिंग वगैरह है आईएमएफ के द्वारा या वर्ल्ड बैंक के द्वारा, तो वो फिर से प्रॉपर शुरू हो सकता है, जिनकी इनकी जो इकोनॉमी है, डेवलपमेंट है, सब कुछ फिर से शुरू हो सकता है। तो यहाँ पे काफ़ी चीज़ें आपको जानने को मिली हैं, तो ये एफएटीएफ के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा एमसीएक्स के बारे में, मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज इसको बोला जाता है, ठीक है। What is the name of multi commodity exchange that will launch the first bullion in India, ठीक है। अभी एमसीएक्स ने भारत का पहला, ठीक है, बुलियन एंड एक्सचेंज लॉन्च किया है, उसका क्या नाम है, ठीक है। पहला बुलियन उसने लॉन्च किया है एमसीएक्स ने, उसका नाम पूछ रहा है तो उसका नाम है बुलडेक्स, ठीक है। ये पहला बुलियन है इंडिया का जो एमसीएक्स के द्वारा लॉन्च किया गया है। एक्चुअली में फ्रेंड बुलियन क्या होता है ये भी आप जान लें। तो जो मतलब मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज ऐसे है वो अब गोल्ड और सिल्वर, गोल्ड और सिल्वर दोनों का भी बिजनेस करेगी, शेयर मार्केट में भी वैसे भी बिजनेस किया जाएगा, ठीक है। तो उसमें इसको बुलियन वर्ड नाम दिया जाता है। तो बुलियन भी एक इकोनॉमिक बैकग्राउंड का वर्ड है, तो जिसे आप समझ पाएंगे कि अब एमसीएक्स क्या करेगा, सोने चांदी का भी बिजनेस करेगा। तो ये हो गया बुलियन। और ये जो है एमसीएक्स यानी भारत का पहला बुलियन है, तो बुलडेक्स के नाम से है। यहाँ पे आपको ये जानने को मिलेगा कि एमसीएक्स की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो 2003 है, 2003 में एमसीएक्स को बनाया गया था और इसका हेडक्वार्टर जो है वो मुंबई में है, ठीक है। तो यहाँ पे एमसीएक्स 2003 में आया हुआ है और हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है। एक बात और जान लें कि ये जो है भारत का सबसे बड़ा कमोडिटी, ठीक है, मार्केट है, यानी का सबसे बड़ा कमोडिटी एक्सचेंज है एमसीएक्स, ठीक है। तो इसने अभी लॉन्च किया एक बुलियन, भारत का सबसे पहला बुलियन है वो बुलडेक्स है। स्टूडेंट इस क्वेश्चन में हम लोग बात करेंगे मानव हाथी टकराव के बारे में, ठीक है। Government of India has launch a national portal on human elephant confrontation, what is the name of the of that portal. कहने का मतलब ये है कि भारत सरकार ने मानव हाथी टकराव पर एक राष्ट्रीय पोर्टल का शुभारंभ किया है। उस पोर्टल का क्या नाम है? उस पोर्टल का नाम है सुरक्षा, ठीक है। क्योंकि अभी आपने लोगों ने देखा होगा कि काफ़ी बार जो है हाथी का उनके दंत की वजह से काफ़ी वो एक्सपेंसिव होता है, उनके दांत जो होते हैं बड़े वाले, तो उनकी तस्करी की जाती है। और काफ़ी बार आप लोगों ने देखा होगा कि जैसे जंगल से जो रोड गए हुए हैं वहाँ पे काफ़ी बार हाथी का एक्सीडेंट वगैरह भी हो जाता है, जिससे उनकी डेथ हो जाती है। और सबसे ज़्यादा जो लेटेस्ट है तस्करी की जाती है उनके दांतों के लिए। तो उन सब के बचाव के लिए भारत सरकार ने एक मानव हाथी टकराव की जो भी मतलब जितनी भी घटनाएं हुई हैं उनके लिए सुरक्षा नामक एक पोर्टल जारी किया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। और इसको जारी किसने किया है? ये प्रकाश जावड़ेकर ने जारी किया है। प्रकाश जावड़ेकर ने जारी किया है। कमेंट करके ये बताएं ये हमारे कौन से मंत्री हैं, कौन से मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर। स्टूडेंट यहाँ हम लोग बात करेंगे ई बाइक गो की, ठीक है। ये क्या है? ये इलेक्ट्रा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स है, ठीक है। Who has e bike go, एक कंपनी है, appointed as its new brand ambassador. E bike go ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? क्या सचिन तेंदुलकर ई बाइक गो के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं? महेंद्र सिंह धोनी को ई बाइक गो का नया ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है, या हरभजन सिंह को, या अजय जडेजा को, या विराट कोहली को, ठीक है। किनको अपॉइंट किया गया है? तो ई बाइक गो के नए ब्रांड एम्बेसडर जो हैं वो हैं हरभजन सिंह, ठीक है। हरभजन सिंह को ई बाइक गो ने एक नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और ये जो है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स की कंपनी है। और भारत सरकार ने कहा है कि जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स है वो 2020 यानी 2020 तक जो है टू व्हीलर मार्केट में 10% हो जाएगा, ठीक है। 10% करीब क्या होगा हमारे रोड पे, यानी कम से कम कुछ नहीं तो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स दिखने शुरू हो जाएंगे। तो ये भी आ, सन याद रखिएगा 2020 तक 10% ये भारत सरकार का आंकड़ा है, ठीक है। 10% कम से कम टू व्हीलर मार्केट शेयर हमारे इंडिया में हो जाएंगे।
स्टूडेंट इस क्वेश्चन में हम लोग बात करेंगे सेल्फ रिलायंस की, ठीक है, रिलायंस की, जिसको हम लोग आत्मनिर्भर भारत बोल रहे हैं, आजकल काफ़ी पॉपुलर है, ठीक है। आत्मनिर्भर भारत, सारी चीज़ें, सभी लोग आत्मनिर्भर भारत के जो सपोर्ट में हैं कि भारत जो है आत्मनिर्भर हो गया है। उसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है। The government has banned the import of how many defence item, ठीक है, कितने डिफेंस आइटम को गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है? क्यों? क्योंकि अब वो क्या होने जा रहा है, सेल्फ रिलायंस होने जा रहा है। आत्मनिर्भर को बढ़ावा देने के लिए जो हमारे रक्षा वस्तुओं के आयात हैं उस पर प्रतिबंध लगा दिया गया। तो वो कितने हैं? वो हैं टोटल 101, टोटल 101 हैं जिन पे जो है बैन कर दिया गया, प्रतिबंध लगा दिया गया है कि अब इन वस्तुओं का आयात नहीं किया जाएगा, ये अपने इंडिया में ही मैन्युफैक्चर किए जाएंगे, भारत में ही मेक इन इंडिया के थ्रू मैन्युफैक्चर किए जाएंगे। तो काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव लिया गया है। किसके द्वारा? ये हमारे रक्षा मंत्री कौन है?
राजनाथ सिंह के द्वारा, ठीक है। राजनाथ सिंह के द्वारा ये एक अच्छा इनिशिएटिव लिया गया है क्योंकि 101 वस्तुओं को अब बैन कर दिया गया है। स्टूडेंट, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे ई कॉमर्स एलो चेन की, ठीक है। ई कॉमर्स एलो चेन क्या है? Which state government has launched an integrated e commerce allo chain platform, ठीक है। किस राज्य सरकार ने एक e commerce allo chain platform को लॉन्च किया है? तो वो गवर्नमेंट है आपकी नागालैंड गवर्नमेंट, ठीक है। नागालैंड नागालैंड गवर्नमेंट ने ई कॉमर्स एलो चेन प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। यहाँ पे क्या करेंगे जो व्यापारी वर्ग के लोग हैं, तो कोई भी हो, चाहे वो सेलर हो, ठीक है, या वो सर्विस प्रोवाइडर हो, या इंडिविजुअल हो, या कोई ग्रुप्स हो, ठीक है, ये अपने आप को इस पे जाकर रजिस्टर कर सकेगा और जो भी वो उसके द्वारा प्रोडक्ट बनाया जाता है ना, वो किसी तक पहुंचाने के लिए या सेल करने के लिए, ठीक है, बिल्कुल वो खुद सक्षम रहेगा। तो ये काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है नागालैंड की गवर्नमेंट के द्वारा, क्योंकि कोई भी जैसे छोटे छोटे जैसे कुम्हार वगैरह होते हैं ना, जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं या कुछ लोग चीज़ें बुनती हैं ना घर में बैठ के, तो वो लोग भी चाहें तो इस पे जाके अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और अपने प्रोडक्ट को, अपने जितने भी उनके वस्तु हैं, गुड्स को वो बेच सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है। यहाँ पे राज्यपाल जो हैं आर एन रवि हैं नागालैंड के, आर एन रवि जो हैं राज्यपाल हैं और यहाँ के सीएम जो हैं नेफी रियो हैं, नेफ्यू रियो। तो नेफी रियो यहाँ के सीएम हैं यानी चीफ मिनिस्टर हैं और आर एन रवि जो हैं राज्यपाल हैं। स्टूडेंट, यहाँ हम लोग कैपिटल इंडिया फाइनेंस की बात करेंगे। कैपिटल इंडिया फाइनेंस को सी आई बोलते हैं। Who has appointed its new executive chairman in Capital India Finance. अभी कैपिटल इंडिया फाइनेंस ने अपना नया एग्जीक्यूटिव चेयरमैन किसे नियुक्त किया है, क्वेश्चन पूछ रहा है, तो यहाँ पे आपको मिलेगा आंसर हर्ष कुमार भानवाला जी को। सीआईएफ ने अपना न्यू एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, ठीक है, अपॉइंट किया है। यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात यह है कि हर्ष कुमार भानवाला इससे पहले छः वर्ष के लिए नाबार्ड के क्या थे, अध्यक्ष थे, नाबार्ड के थे, छः वर्ष तक लगातार थे और अब इनको सीआईएफ के द्वारा अपना एग्जीक्यूटिव चेयरमैन अपॉइंट किया गया है। तो जो हमारा कैपिटल इंडिया फाइनेंस है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो उसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके एमडी कौन है, केशव पोरवाल। केशव पोरवाल इसके एमडी हैं, ठीक है, ये भी ध्यान रखें। स्टूडेंट, यहाँ पे एक योजना है जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। Which state government has launch the Orunodoi, ठीक है, अरुणोदोई स्कीम है, ये योजना है फॉर वुमेन के लिए है, एम्पावरमेंट, वुमेन एम्पावरमेंट यानी महिला सशक्तिकरण के लिए है। In which 1730 poor family यानी 1730 गरीब परिवारों के लिए विल बी प्रोवाइडेड 830 यानी 830 रुपये पर मंथ उनको दिए जाएंगे। ये जो योजना है ना अरुणोदय योजना, ये किस सरकार के द्वारा, किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है, जहाँ पे टारगेट किया गया है 1730 गरीब परिवारों को जिनको 830 रुपये प्रति माह
रुपीज़ उनको एज आ पेंशन या एज आ सपोर्ट के लिए दिया जाएगा और ये वुमेन एम्पावरमेंट के लिए नहीं, महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए। तो ये भी स्टेट के द्वारा, राज्य सरकार के द्वारा अच्छा अच्छा इनिशिएटिव लिया गया है। और वो स्टेट कौन सी है? केरल है, तेलंगाना है, पश्चिम बंगाल है या असम है या तमिलनाडु है? ये स्टेट गवर्नमेंट है असम, ठीक है। असम ने ऐसा इनिशिएटिव लिया है और यहाँ पे काफ़ी अच्छा है कि जितने भी गरीब परिवार हैं जो सक्षम नहीं है अपना भरण पोषण के लिए, ठीक है, वुमेन एम्पावरमेंट को बढ़ावा देने के लिए आठ सौ तीस रुपये प्रति माह उन्हें गवर्नमेंट देगी। यहाँ पे एक बात और जान लें, जो असम की हमारी कैपिटल है वो कौन सी है? दिसपुर है, दिसपुर कैपिटल है। और राज्यपाल हैं जगदीश मुखी और सीएम हैं सर्बानंद सोनोवाल। सर्बानंद सोनोवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। स्टूडेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आरबीआई से है आपका, ठीक है। बहुत ही केयरफुली इस चीज़ को सुनिएगा कि the Reserve Bank of India has launch the launch the Suvidha portal, ठीक है, ये किस नहीं है, Suvidha portal to prevent cheque fraud, ठीक है। यानी आरबीआई ने अब चेक से होने वाली जो भी फ्रॉड है, धोखाधड़ी है, उसको रोकने के लिए एक सुविधा पोर्टल को लॉन्च किया है। उस पोर्टल का क्या नाम है? उस पोर्टल का नाम है पॉजिटिव पे, ठीक है, पॉजिटिव पे उस पोर्टल का नाम है। इससे क्या-क्या होगा? इससे सबसे पहले चीज़ है कि अगर आप पचास हज़ार या उससे ज़्यादा, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड या उससे ऊपर का अगर आप चेक जमा करते हैं तो अब जो पहले काफ़ी फ्रॉड होते थे वो अब रुक जाएंगे। क्यों? क्योंकि पॉजिटिव पे के ज़रिए आपकी जो डिटेल है ना वो मैच कराई जाएगी। जैसे आपने बैंक को चेक दिया तो वो पॉजिटिव पे के माध्यम से जानकारी आपको, आपको पहुंचाएगी, ठीक है, बैंक आपको पहुंचाएगी। और अगर आप उसे यस या नो में आंसर करते हैं, यानी अगर कहने का मतलब जो भी इंफॉर्मेशन है वो अगर मेल करती है, मेल खाती है तो पेमेंट आपको कर दिया जाएगा। और अगर पॉजिटिव पे के थ्रू कोई भी जो भी इंफॉर्मेशन है वो मैच नहीं करती है ना, तो चेक आपको वापस कर दिया जाएगा, वो पेमेंट नहीं किया जाएगा। तो पॉजिटिव पे आरबीआई का एक अच्छा इनिशिएटिव है जो लेकर आया है आरबीआई ने, जिससे अब चेकों के द्वारा धोखाधड़ी को रोका जा सकेगा। तो यहाँ पे दो तीन चीज़ें आपको जानने को मिला है कि आरबीआई ने भी चेकों की धोखाधड़ी के लिए लॉन्च किया है। और ये किस पे अप्लाई होगा? फिफ्टी थाउजेंड का चेक होगा या उसके ऊपर का चेक होगा, उसी पे अप्लाई होगा ये। स्टूडेंट यहाँ पे हम लोग एच डी एफ सी के एक कार्ड लॉन्च की बात करेंगे। H D F C bank has launched Shaurya K G C card, ठीक है, फॉर आर्म फोर्स सोल्जर। जो हमारे आर्म फोर्स फोल्डर हैं, सोल्जर हैं, उनके लिए एच डी एफ सी बैंक ने शौर्य के जी सी एक कार्ड लॉन्च किया है। ये मतलब उनके किस तरह के लिए हेल्प करेगा, जैसे उनके एग्रीकल्चर के लिए मदद करेगा, फैमिली के लिए, सेल्फ के लिए, ऑन ड्यूटी के लिए, या सभी के लिए मदद करेगा। तो इसमें से ये जान लीजिए कि जो एग्रीकल्चर है, यानी उनकी जो फैमिली है जो उन पे डिपेंड है, अगर वो एग्रीकल्चर करती है तो उनके लिए एच डी एफ सी बैंक ने सौर के जी सी कार्ड दिया है।
जिसके लिए वो अपनी फैमिली के लिए सपोर्ट कर सकते हैं, एग्रीकल्चर फार्मिंग के लिए काफ़ी चीज़ें कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर उनको लॉन्ग टर्म के लेने हैं तो फाइव लाख सपोर्ट किया जाएगा, ठीक है, फाइव लाख। और यहाँ पे जो है दो लाख की तुलना में करीब करीब दस लाख का यहाँ लाइफ इंश्योरेंस भी दिया जाएगा, ठीक है, टेन लाख का, टेन लाख का लाइफ इंश्योरेंस भी दिया जाएगा। तो ये समझ लें कि काफ़ी अच्छा ये है, क्योंकि अगर जो भी जैसे किसी के घर से एक ही कोई हमारा आर्म फोर्स का पर्सन सेलेक्ट हुआ है, ठीक है, तो वहाँ पे भी काफ़ी सारी चीज़ें मतलब बहुत फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं होता है। तो वहाँ पे अगर ये चाहते हैं, अगर उनके फादर या उनके ब्रदर अगर कोई फार्मिंग करते हों एग्रीकल्चर में, तो उनके लिए काफ़ी अच्छा H D F C bank ने लिया है कि कम चीज़ों पे उन्हें ये लोन मिलेगा एग्रीकल्चर के लिए और वो अपना जो है ग्रो कर पाएंगे। तो ये सौर के जी सी कार्ड एग्रीकल्चर के लिए H D F C bank ने लॉन्च किया है, जो हमारे आर्म फोर्स सोल्जर हैं उन्हीं के लिए। स्टूडेंट, यहाँ पे हम लोग एक India at the rate seventy five committee यानी समिति मिशन का गठन किया गया है। Who has recently organise India at the rate seventy five committee, ठीक है, ये ध्यान रखें। मिशन ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड ट्वेंटी टू, ठीक है, दो हज़ार बाईस का आयोजन किया है। किसके द्वारा ये India at the rate seventy five समिति मिशन का आयोजन किया जाना है दो हज़ार बाईस में, ठीक है, सेबी के द्वारा, सिडबी के द्वारा, आरबीआई के द्वारा, सीआई के द्वारा, या इन सभी को मिला के किया जाएगा। तो जो India at the rate seventy five समिति है, मिशन दो हज़ार बीस में किया जाएगा, वो सी आई आई के द्वारा किया जाएगा, ठीक है, जिसको हिंदी में बोलते हैं भारतीय उद्योग परिसंघ, भारतीय उद्योग परिसंघ। इसका फुल फॉर्म, सी आई आई का फुल फॉर्म कमेंट में करके आप बताएं। और ये दो हज़ार बाईस में इसका आयोजन किया जाएगा दो हज़ार बाईस में। The Union Minister of Chemical and Fertilizer has recently decided to set up a basic monitoring and processing unit in which state? अभी हाल ही मत हाल ही में केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री ने किस राज्य में मूल निगरानी और संसाधन इकाई की स्थापना का निर्णय लिया है, ठीक है, यानी पी एम आर यू, जिसको बोलते हैं क्या, chemical and fertilizer has recently ये मिनिस्टर ने लॉन्च किया है क्या, basic monitoring and processing unit, जिसको बोलते हैं निगरानी और संसाधन इकाई, ठीक है, ये लॉन्च किया है कर्नाटक गवर्नमेंट ने, कर्नाटक की सरकार ने लॉन्च किया है, कर्नाटक। और यहाँ पे जो केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री हैं कौन है, D V Sadananda Gowda, D V Sadananda Gowda, ये भी याद रखें, इन्होंने ही ये जो निगरानी और संसाधन इकाई है इसकी स्थापना कर्नाटक में कराने की बात की है, स्थापना की जाएगी। तो ये दोनों चीज़ें आप याद रखें। Recently, who has appointed as the new chairman of I C R I E R, who will be replace Ishwar Judge वालिया, ठीक है। अभी हाल ही में जो आई सी आर आई ई आर है उसके जो न्यू चेयरमैन चेयरमैन थे वो थे ईश्वर जज आहलूवालिया, ठीक है। इनको रिप्लेस किया है और नए अध्यक्ष बने हैं, उनका नाम क्या है? उनका नाम है प्रमोद भसीन, ठीक है। Pramod Bhasin I C R I E R के नए चेयरमैन बने हैं। इसका पूरा नाम आप कमेंट में मुझे करके बताएं। और इन्होंने रिप्लेस किया है ईश्वर जज आहलूवालिया को, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है। और इसके जो डायरेक्टर और सीईओ हैं ना, वो डॉक्टर रजत कथूरिया हैं। डॉक्टर रजत कथूरिया ये उसके सीईओ और डायरेक्टर हैं। किसके? आई सी आर आई ई आर के, ठीक है। और इसका फुल फॉर्म मुझे कमेंट में बताएं। स्टूडेंट, यहाँ पे डिजिटल अपनाएं एक अभियान शुरू किया गया है, किस बैंक के द्वारा शुरू किया गया है? Recently the bank has started the digital Apnayen campaign to promote the digital banking. Digital banking को प्रमोट करने के लिए किस बैंक के द्वारा डिजिटल अपनाएं अभियान को शुरू किया गया है? एसबीआई ने किया है, पीएनबी ने किया है, बैंक ऑफ बड़ौदा ने किया है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने किया है, या इनमें से किसी ने नहीं किया है? तो ये किया है पीएनबी ने, पंजाब नेशनल बैंक, ठीक है, पंजाब नेशनल बैंक ने किया है। यहाँ पे आप ये क्वेश्चन बताएं कि इसमें किन किन बैंकों को मर्ज किया गया है, ठीक है। और यहाँ पे जो ये डिजिटल अपनाएं को बढ़ावा दिया गया है। यहाँ पे पीएनबी के बारे में कुछ जान लें। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में है। और इसकी जो इस्टेब्लिशमेंट हुई थी वो नाइनटीन मई नाइनटीन मई 1894 को, इतना पहले हो गया था, नाइनटीन मई 1894 को हुआ था। और इसके जो संस्थापक थे कौन थे पता है? लाला लाजपत राय जी थे, लाला लाजपत राय जी और दयाल सिंह मजीदी मजीठी, ठीक है, ये दो लोग इसके संस्थापक थे पीएनबी के, ठीक है। लाला लाजपत राय जी और दयाल सिंह मजीठी, ये दोनों लोग इसके संस्थापक थे। और 1894 में ही पीएनबी की स्थापना कर दी गई थी। तब जब इंडिया में पाकिस्तान भी था तो वहाँ का जो लाहौर जगह है ना, लाहौर है, लाहौर में इसकी स्थापना की गई थी पीएनबी की। और पीएनबी ने अभी डिजिटल को बढ़ावा देने के लिए डिजिटल अपनाएं नामक अभियान शुरू किया है।
Recently who has been appointed as the CEO of Go Air to replace Vinay Dubey? ठीक है, अभी हाल ही में गो एयर ने किसे अपना नया सीईओ बनाया है और जो विनय दुबे का स्थान लेंगे यानी रिप्लेस करेंगे विनय दुबे को, तो वो हैं कौशिक खोना। ठीक है, कौशिक खोना बने हैं, कौशिक खोना बने हैं गो एयर। ठीक है, गो एयर के नए सीईओ। आपको पता है कि ये जो गो एयर है ना, वो भारतीय भा, भारत की सबसे कम लागत वाली एयरलाइन है, सबसे कम लागत वाली। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। और संस्थापक इसके जो हैं वो जहांगीर वाडिया हैं, जहांगीर वाडिया इसके संस्थापक हैं। और गो एयर की स्थापना जो की गई थी 2005 में की गई थी मुंबई में। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। और अभी जो न्यूली सीईओ बने हैं गो एयर के, वो बने हैं Kaushik Khona.
स्टूडेंट, यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा कि एक इंश्योरेंस कंपनी है जिन्होंने अपनी अभी हाल ही में लैप्स पॉलिसी को फिर से शुरू करने की योजना को शुरू किया है, ठीक है। वो कंपनी कौन सी है, ठीक है, कौन सी कंपनी अभी हाल ही में लॉन्च की गई है जो अपनी लैप्स पॉलिसियों को दोबारा शुरू करेगी? वो एन आई सी एल क्या इंश्योरेंस कंपनी है, S B I life insurance company है, United India National Insurance Company है, या लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, या कोई नहीं है? तो यहाँ पे आंसर आपका एल आई सी होगा। एल आई सी ने अपनी लैप्स पॉलिसी के लिए जिनकी पॉलिसी छूट गई है, ठीक है, या जो जमा नहीं कर पाए थे, उनके लिए एक विशेष योजना शुरू की है कि वो अपनी पॉलिसी को जो है अब 10 अगस्त से लेकर 9 अक्टूबर तक, 10 अगस्त से लेकर 9 अक्टूबर तक दोबारा उस पॉलिसी को रिन्यूअल करा सकते हैं और शुरू कर सकते हैं। एल आई सी का हेडक्वार्टर आपको जानने को मिलेगा मुंबई में है और इसके अध्यक्ष जो हैं एम आर कुमार हैं, एम आर कुमार इसके अध्यक्ष हैं। और इसका एस्टेब्लिशमेंट जो हुआ था 1 सितंबर 1956 को, 1 सितंबर 1956 को इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। स्टूडेंट, यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस, ठीक है। Indiabulls Housing Finance has recently appointed its non executive chairman. What is his name? क्या नाम है उनका जिनको अभी हाल ही में एग्जीक्यूटिव नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन के पद पर नियुक्त किया है इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस ने? तो उनका नाम है एस एस मुंद्रा, ठीक है। एस एस मुंद्रा को non executive chairman Indiabulls Housing Finance ने नियुक्त किया है, ठीक है। और इनका पूरा नाम क्या है एस एस मुंद्रा का? तो इनका पूरा नाम है सुभाष श्योराण, ठीक है, सुभाष श्योराण मुंद्रा इनका पूरा नाम है। और यहाँ पे ये समझिए कि जो अभी समीर गहलोत थे, समीर गहलोत ये इसके संस्थापक थे, किसके? इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस के। इन्होंने ये पद छोड़ दिया, अध्यक्ष पद छोड़ दिया इन्होंने, ठीक है, किन्हीं कारणों से। और अब जो नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बनाए गए हैं वो एस एस मुंद्रा बनाए गए हैं। और इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस की जो एस्टेब्लिशमेंट है वो 2005 में इसकी स्थापना की गई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? गुरुग्राम। और गुरुग्राम कहाँ है? हरियाणा में। गुरुग्राम कहाँ है? हरियाणा में। Recently who approved the creation of a joint venture between HAMCL and H A H L? तो जो HAMCL है और HL है, इन दोनों के बीच अभी जॉइंट वेंचर को मंजूरी दे दी गई है। तो किसके द्वारा दी गई है? क्या ये सेबी के द्वारा दी गई है, सिडबी के द्वारा, सीसीआई के द्वारा, या सीआई के द्वारा, या किसी के द्वारा नहीं? तो ये जो वेंचर की मंजूरी दी गई है CCI, competition commission of India के द्वारा, यानी भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग जो है ना, उसने H A M S M C L और एच एल को दोनों को जॉइंट वेंचर के लिए मंजूरी दी है, ठीक है। एच एल क्या है? हिताची लिमिटेड है। और H A M C L का फुल फॉर्म आप लोग सर्च करके मुझे बताएं। और जो सी सी आई है जिसने इनको जॉइंट वेंचर के लिए मंजूरी दी है, उसके अध्यक्ष जो हैं वो अशोक कुमार गुप्ता हैं, ये भी ध्यान रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अशोक कुमार गुप्ता इसके अध्यक्ष हैं सी सी आई के।
स्टूडेंट यहाँ पे आपको जीआई टैग के बारे में जानने को मिलेगा, ठीक है। जीआई का फुल फॉर्म आप सर्च करके मुझे कमेंट में बताएं। तो अभी हाल ही में किसे जीआई टैग दिया गया है, who has been given GI tag recently. क्योंकि देखो जीआई टैग क्या है, कुछ ऐसे गुड्स हैं या कुछ ऐसे प्रोडक्ट हैं जो काफ़ी अच्छे हैं, उनको ये टैग दिया जाता है। और फाइनेंशियल दृष्टि से ये क्वेश्चन हमारे एग्जाम में बिल्कुल आता है, हंड्रेड परसेंट आता है, पूछा जाता है क्वेश्चन। मैच द फॉलोइंग करने को दे दिया जाता है या वन लाइनर टाइप के ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट जीआई टैग से क्वेश्चन आता है, इसीलिए हमने इस क्वेश्चन को शामिल किया है। तो यहाँ पे आपको जानने को काफ़ी मिलेगा, जैसे गोवा का खाजा और हरमल मिर्ची, इनको भी जीआई टैग दिया गया है। जीआई का फुल फॉर्म आप बताएं और थोड़ा इसके बारे में पढ़ें, काफ़ी मज़ा आएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये, ठीक है। तो ये समझ लीजिए कि जो काफ़ी अच्छा सुपर फूड होता है, काफ़ी अच्छा होता है, जो किसी को नुकसान नहीं करता है, या कुछ ऐसे गुड्स होते हैं जो काफ़ी ए वन क्लास के होते हैं, उनको जीआई टैग दिया जाता है। तो यहाँ गोवा का खाजा और हरमल मिर्ची, इनको जीआई टैग दिया गया है। मिंदौली के केले, इनको भी जीआई टैग दिया गया है। तेलंगाना का तेलीय रुमाल, ये क्या है, ये एक पेंटिंग है, ये एक पेंटिंग है, इसको भी जीआई टैग दिया गया है। और एक झारखंड का है सोहराब, सोहराई खोबर, सोहराई खोबर, इसको भी जीआई टैग दिया गया, ये भी एक पेंटिंग है। तो इतने सारे जीआई टैग आपके इंडिया में दिए गए हैं। और जीआई टैग का फुल फॉर्म ज़रूर आप बताइएगा, थोड़ा सर्च करिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट को, काफ़ी अच्छी चीज़ों को जो ए वन क्लास के होते हैं उन्हीं को दिया जाता है। तो यहाँ सारी चीज़ों को नोट कर लीजिएगा और रिवीजन ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे आपका क्वेश्चन आता है ना तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। मैं एक बार फिर से रिवीजन कर दे रहा हूँ, आपका रिवी-, रिवाइज़ कर दे रहा हूँ। गोवा का खाजा, हरमल मिर्ची, ये दोनों गोवा के ही हैं। मिंदौली के केले, तेलंगाना का तैली रुमाल क्या है, पेंटिंग है। और झारखंड का सोराई खोबर, ठीक है, ये भी एक पेंटिंग है। इन सबको जीआई टैग दिया गया है। तो बस फाइनेंशियल अवेयरनेस के वीडियो में बस इतना ही। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all, thank you for watching. और फ्रेंड प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, दो काम ज़रूर करिएगा। Thank you for watching.